हेलो बच्चो वेलकम आप सभी का हमारे नई वीडियो के अंदर आज हम 7th साइंस का चेप्टर नमबर 8 करेंगे देट इज विंड्स, स्टॉर्म्स, एंड साइकलोन सो एक्सराइज सॉलेशन हमार रहेगा एंशार्टी बुक के अकॉर्डिंग सो स्टार्ट करते हैं क्यों से नमबर first that is feel-in-the-blank first of all, fill-in-the-blank first fill-in-the-blank रहेगा हमारा wind is dass-air की wind है जो हमारी वो कोन से type की air बोली जाएगे इसको जैसे breeze के अगरबात होती तो cool air होती है ठिक है? ऐसे wind के अगर बात करना तो क्या हो जाएगा हमारा moving या फिर blowing air क्या हो जाएगा moving air second one winds are generated due to days hitting on the earth कि जो winds है वो generate कैसे होती है कि अर्थ की अपरे सा क्या होता है जिसके कार्ण वो generate होती है that is uneven hitting of the earth यानि जो हमारी अर्थ है वो uneven का मतलब कईसी जगह से गरम हो रही है यह किसी जगह पर ठंडा है ठीक है तो uneven heating है यानि कि सब जगह पर यानि टोटल जो हमारी अर्थ के उपर एक जिससा temperature ना ओकर क्या होता है अलग-अलग उसी कार्ण क्या होगा जिस जगह के उपर हमारी अर्थ जादा गरम होती है ठीक है तो वहां की जो होट एर है वो क्या करेगी उपर उठ जाएगी डियू टू लेस डेंसिटी एस कंपेर टू कॉल्डर एर ओके बच्चों तो होट एर हमारी उपर क्यों रूटती है तो यह किसके कांट जेनेट होती ही सारक सारा हमारा अन्यवन हीटिंग ओन दा अर्थ नेक्स विन नियर दा अर्थ सर्फेस जैसे अभी मैंने बताया था आपको कि अर्थ की सर्फेस के पास अब यहां पर जो होट इंवार्मेंट है इसका मतलब क्या हो जाएगा जो नियर दा सर्फेस ओफ एर भी हमारी कैसी होती है होट गरम होगी ठीक है तो यानि कि वार्म या फिर होट एर राइज अप यानि अमारे गरम जो हवाय वो क्या हो जाएगी उपर उठेगी क्यों रिजन पूछा जाए आपसे भी क्यों आती है नीचे तो रिजन क्या हो जाएगा डेंसिटी ठीक है डेंसिटीक मेह किश्फध यानिच्ट है फिर फूर्म थी है लिजाएप डेंसिटी ऐब रीजन चलेगा हाइब मेहता है रहा Ciao lower region of high pressure to lower pressure जहाँ पर pressure ज़्यादा होगा वहाँ से वो चलना स्टार्ट करेगी और जहाँ पर low pressure मिल जाएगा वहाँ पर वो क्या करेगी moment करती जाएगी next one suggest two method to find out wind direction कि आप किसी जगह पर गई वो और वहाँ पर आपको wind की direction का पता करना है तो आप कैसे करोगे तो इस question के अंदर हम जो हमारा एक तो modern method होते हैं ठीक है यह वोटे traditional method तो उन दोनों के बार में पढ़ेंगे जैसे first one take some fine and lighter sand कि आप कुछ fine यानि या फिर lighter sand को अपने हाथ में उठाईए और उसको slowly slip it off यानि अपने हाथ से धिरी धिरी छोड़िये यही method आप six में भी पढ़ाऊगा आपने और eight class के अंदर भी आएगा मारा that is जो farmer use करते है renewing method ठीक है यानि कि जो heavy particle of grain को अलग करने के लिए renewing method करते हैं वही same मारा क्या हो जाएगा यहाँ पर sand के साथ करना है तो जैसी हम sand को अपने हाथों से निच्चे के और छोड़ते हैं ठीक है तो हमेशा lighter particle क्या हो जाएगे हवा की speed के साथ उड़ेंगे आगे जाएगे कही ना कहीं पर और जिस direction में हवा हमारी चल रही होगी वह sand के particle उसी direction के अंदर क्या करते हैं हमेशा flow करते हैं और हमें पता चल जाएगा कि wind की direction क्या है ओके दा मुमेंट ओफ डस्ट पार्टिकल इन ए पार्टिकल डारेक्शन विल गीव दा डारेक्शन ओफ विंड फ्लॉइं अब जिस भी direction के अंदर हमारे पार्टिकल मुमेंट करें ठीक है वही direction क्या होगी एयर की उस टाइम पर रहीगी second one यह भी एज ट्रेडिशनल ही बोल सकते हैं फ्लाई ये काइट अब हम पतां उड़ाएंगे ठीक है तो इन दा डारेक्शन ओफ काइट फ्लाई सेल्दाफ बिंड डारेक्शन जिस भी डारेक्शन के अंदर हमारा काइट फ्लाई करेगा वही direction क्या होगी हमारी एयर की direction होगी ओके next टेक बिट ओप पेपर ओन योर पाम आपने हतली के छोट-छोटी टुकड़े ले सकते हैं पेपर पीसीज के ठीक है और उनको फ्लाई करने की कोशिज के उनको उड़ाएं और वह जिस भी direction के अंदर उड़े वही हमारी क्या होगी एयर की direction रहेगी ओके स्टुडेंट इसके अलावा एनिमोमीटर और विंड वेन यह हमारी modern टेकनीक्स है ठीक है एनिमोमीटर का भी यूज कर सकते हैं जैसे आपकी बुक के अंदर तो डाइगराम दिया हुआ इसका ठीक है एरो की direction में होते हैं इस एरो की direction को कंट्रोल करने के लिए इसके उपर एक फ्लेक का सिस्टम भी बना होता है क्या करेगा वो कि जैसे एर जाएगी यह मुमेंट करेगा जिस भी direction में एरो आपको आपको सो करेगी वह direction आपकी क्या होती है एल की होती है इसके अलावा एक कागच का बना हुआ और आगे सी यह भी हो लो रहेगा ठीक है यहां से तकी एर पास हो यह भी जिस direction के अंदर घूमता है यानि इसको भी आप यूज कर सकते हैं यह यह विंड डारेक्शन इनके डार्ट आपको डियाग्राम भी एनिमोमेटर आविंड वेंड बोलते हैं यह आपकी बुक के अंदर डायग्राम दिया हुआ भी है नेक्स वन उतने experience आप लिख सकते हो शेयर कर सकते हो तो अकोर्डिंग टू बुक के अकोर्डिंग क्या दे रिखा है ट्री लिव्ज एंड ब्रांचीज हमें यह बताना है कि एयर प्रेसर एग्जर्ट करती है या नहीं आप बैलून के अंदर हवा डालते हो बैलून का साइज हो गया यस एयर एग्जर्ट प्रेसर यह भी है जो कि आप नहीं दिया हुआ है आप उसका उटलाइज कर सकते हो ठीक है ट्री लिव एंड ब्रांचीज फ्लर्टर ट्री लिव एंड ब्रांचीज फ्लर्टर ड्यू टू प्रेसर एग्जर्टीड बाई दा एयर फ्लर्टर का मतले ह पे हिलना ठीक है कि ब्रांचीज या फिर जो लीफ होते हैं वो फ्लटर करते हैं आपको दिखाया देते हैं वो भी किसकी प्रजेंच को सो करते हैं एयर प्रेशर को it is difficult to ride a bicycle against the wind but dat much easier in the direction of the wind के जिश भी direction के अंदर हवाँ चल रही है उसी ड्रेक्षन के अंदर साइकल को चलाणा रही होता है क्योंग क्योंकि विंट आपकी Pearson कर किए और एप्रेसर क्रेत करके या पोजिट टुग फिरेक्शन अगर हम बात करें यानि कि जिस direction के अंदर हवा चल रही है आप उसके opposite direction के अंदर के cycle चलाते हैं तो वो क्या हो जाएगा मुस्किल होगा क्यों इसका भी same reason कि air क्या करेगा है आप एकजर्ट प्रेशर ओके बचो नेक्स वन आप एक घर खरीदना चाहते हैं वुड्यू लाइक तो बाइए हाउस हेविंग विंडोज यह आप एक घर तो खरीदना चाहते हैं ठीक है कंडिशन दे रहे कि यहां पर कि उसमें विंडोज तो है बट कोई वेंटिलेटर नहीं है वेंटिलेटर का मतरब क्या हो जाएगे य या फिवेंटिलेटर वाड़ा एक्जोस्ट फेन जो यूज करते हैं ठीक है बट उसके अंदर कोई वेंटिलेटर नहीं है अब मालो फॉर एक एक्जांपल किता हूं मालो यह कोई रूम है ओके और वेंटिलेटर इसमें क्या है जो अपर मॉस पॉर्शन पर लगाता है यह वेंटिलेटर ठीक है आप एक रूम खरीदना चाहते हैं घर खरीदना चाहते हैं पर उसमें वेंटिलेटर का कोई सिस्टम नहीं है विंडो तो काफी सारी है तो आपका सजेशन क्या रहे गया है आप एक्स्प्लेन यूर आंसर भी आपको एक तो वेंटिलेटर वाड़ा वेंटिलेटर वाड़ा वहाउस आप खरीदना की कोशिस करोगे आप खरीदना चाहिए और जिसमें वेंटिलेशन नहीं होती है उसको नहीं खरीदना होगा उसका रिजन बताना आपको इसक्यूसिन के अंदर ठीक है तो आंसर देंगे हम नहीं करीदना चाहिए क्यों क्योंकि अगर वेंटिलेटर नहीं होगा विंडोस तो है बट उसकी जो गरम हवा है क्योंकि होटेर हमेशा कांपे मिलेगी अपर्मोस्त लेयर अब दा हाउस या अपर्मोस्त लेयर अब दा रूम यानि कि सीलिंग चत के पास मिले गरम हवा और अगर वो गरम हवा उस रूम से बार निकल जाएगी तो इसका मतलब लो प्रेसर क्रेट हो जाएगो तो ठंडी अववा आँ पे आ जाएगी सबजगे बट होगा क्या कि उस घर के अंदर को वेंटिलेटर तो है नहीं तो इसका मतलब जो गरम हवा है अब गरम हवा कौन से हो सकती है घर में कि जनकी हो सकती है ठीक है या फिर आप कोई ऐसी गरम मेटिरिल का उटिलाइज कर रहे ही तो उसकी हवा एज़ी टीज अपर वार्म एयर अब कीचन का तो समोक है वह या फिर घर के अंदर कोई गरम हवा है तो वह कहां पर उठेगी है मिसा उपर क्यों इस देर इस नो आउटिलेट अगर वहां पर कोई आउटिलेट नहीं है यानि कि वेंटिलेटर नहीं है इट विल बी डिफिकल्ट तो इसके तो सफोकेशन एंड डिसकंफर्ट आपको उसमें हुमस या फिर डिसकंफर्ट आप उसमें कंफर्ट फीले नहीं करोगे क्योंकि रूम हमारा क्या जाएगा ज्यादा गरम ओके बच्छो नेक्स वन एक्स्प्लेंड वाई होल्स आर मेड इन हैंगिंग बैनर एंड होल्डिंग ऑचो हुआ अपने बजार वगए आर्फ देखा है जहां पर लहते हो कि वहां पर जो भी वागैरा लगए होतें उनके अंदर या तो अपको कट लगाईयों मिलेंगे ठीक है या तो क्या हो उसमें कटोंगे या फिर उसके अंदर होल्स की होते हैं तो वो क्यों बढ़ाए होते हैं क्या रिजन होता उनका अब जितने भी होर्डिंग वगेरा होते हैं वो बिल्कुल बारिक कपड़े के बने होते हैं या फिर बारिक प्लास्टिक के बने होते हैं पिछले किसमें पड़ा था air exert pressure हवा pressure create करेगी और उस pressure के काण वो बारिक कपड़ा या फिर वो cloth या फिर बारिक जो plastic की जो layer है thin layer of plastic ठीक है वो क्या हो जाएगी मारी foot जाएगी और अगर हम उनके अंदर holes कर देते हैं छोट-छोट holes कर देते हैं ठीक है तो वो क्या होगा जो air है उसका pressure क्या हो जाएगा release हो जाएगा हवा इसके अंदर से easily pass कर जाएगी और हमारा holding है उसकी life क्या हो जाएगी ज्यादा यानि वो फटे गाने और फटे गाने तो वो लंबे time तक चलता रहे ठीक है जैसे diagram के अंदर मैंने आपको दिखाना कि यह जो holes है यह क्या कम करें जैसे हवा है आएगी इसके अंदर से निकल जाएगी और pressure क्या जाएगा काफी कम so answer air exert pressure in all the direction यह हवा है न वो pressure create करती है all the direction if banner and hoardings if banner and hoardings do not have holes अगर holes नहीं होंगे तो क्या होगा इसमें pressure exert by wind यानि कि हवा से जो भी pressure create होगा में tear them off वो उनको fire भी सकती है और maybe fall नीचे भी गिर सकता है holes let the air pass through और holes यहां पी क्या करेंगे हवा को pass करने में help करेंगे और air pressure क्या हो जाएगा reduce हो जाएगा और वही hoarding और banner की जो life हो बढ़ जाएगी next one how will you help your neighbors in case cyclone approaches your village or town अब यह question भी काफी important में रहता है कि आप अपने neighbors की कैसे help करोगे अगर वहां पे आपके आप देखे help your neighbor and friend in shifting their important household good की घर के ज़रूरी समान होते ना उनको एक से दूसरी जिगर ट्रांस्पर करने में help की और में लिए बचो याद रखे कि आपको living being यानिकी जो kettles है उनका सबसे ज़्यादा compulsory लिखना है आपको kettles जरूरी होते हैं और kettles में shift करने क्या कोई compulsory नहीं है आप उनको normally open यानिकी खोल के छोड़ सकते हैं केटल अपनी देख बाग कुद कर सकते हैं नेक्स है communicate with government agents अगर आपको पता है कि साइकलोन आज सुका है तो आप अपने लेवल पे पुलिस को call कर सकते हैं फायर ब्रिगेट की रिपाइटम्ट उसको call कर सकते हैं या medical center ठीक है उनको नेक्स है we should store water for sap drinking पानी को store करना ना भूले ठीक है पानी को store करके रखें जितनी भी flood वाले जो एरियाज है flood एरिया कौन्स होते जहां पर बाढ़ आई होती है ठीक है उन एरिया के उपर आप driving ना करें उस जगह पर ना जाए ठीक है बैसा safer place की हो इसके लावा आप अपने लेवल पे कुछ points और भी एड़ कर सकते हैं ठीक है जैसे आप अगर घर के अंदर है और recycling अगर आ चुका है तो आप वहां पे सबसे upper level की जो building है वहां पे shifting कराने में अपने friends या आपी neighbors की help कर सकते हो ठीक है आप उनको वह जो उपर की level के जितने भी buildings है उनके अंदर transfer हो जाएगा वह आप अपने पास भी रख सकते हैं ठीक है जितने भी living beings है जैसे कुते बि advance to deal with the situation created by cyclone की cyclone जैसे पहले question किया है वही सही हमारे यहां पे कि आप क्या क्या planning कर सकते हो अगर cyclone create हो जाता है आपके locality के पास या फिर आपके area के अंदर self help is the best help जर से पिछले question में मैंने आपको बताया था कि आप अपने level पे सबसे ज़्यादा कोशिस करें ठीक है अपन to plan in advance आपको पहले planning करने पड़ेगी अगर ऐसी के situation आजाती है और इसी लिए आपके लिए chapter बनाया गया है ठीक है कि मालो हम safer place पे है बट इंडिया के अंदर बहुत सारे इसे places जहां पे साल के अंदर 2 या 3 बर cyclone create हो जाते है ठीक है तो यह उन लोगों के helpful होते है self defense against approach cyclone आ आप अपने आपकी रक्षा करना खुझ सीखे self defense ठीक है क्योंकि government agency आउंके पास इतनी capability भी नहीं होती कि वह उस time पे आप तक पहुंचेंगे क्योंकि cyclone का effect हर जगा रहेगा हो सकता उनको आने में time लग सकता है ठीक है planning required for in advance to deal with cyclone hit situation जैसे क्या क्या कर सकते हो point हमारे keep an emergency kit ह हम ऐसा एक emergency kit बनाए रखें ठीक है जैसे हमारा first aid होता है store enough food and safe water साफ पानी और खाने का समान store रखें store drinking water contaminated water can be cause disease क्यों क्योंकि contaminated यानी जो cyclone से infected होती है चीजे उसमें bacteria virus हो सकते हो आपको infect कर सकते है की phone number of emergency service जितनी भी government agencies है उनके जो number होते मारे जैसे 1800 ठीक है जो start होते है वो उनको आपर note रखें make necessary arrangement to shift the essential household good domestic animal and vehicle कुछ arrangement आप अपने लेवल पर बनाए कि ऐसा होने पर हम इस जगह पर अपने animals को अपना जो household items है उनको transfer कर सके which one of the following place unlikely to be affected by cyclone की option दिये गया इन में से कौन सा place not affected होता है cyclone से unlikely का मतलब जहां पर ज्यादा तर cyclone create नहीं होते तो अमरित सर cyclone वहीं पर ज्यादा creation होती जहां पर seaside areas होते है ठीक है next question नमरा question number 9 और यह exercise का last question रहेगा which of the statement given below is correct कि इन चारों में से कौन सी statement हमारी ठीक रहेगी so start करते है first one से in winter the wind flow from land to the ocean क्या सर्दियों के अंदर हवाई land to ocean चलती है yes क्योंकि सर्दियों के अंदर क्या होता है कि water के comparison में land कैसी होती है अब यहां पर दो point बनते है कि land to sea यानि कि land to ocean अफि land to sea की बाते पर कि flow from land to sea तो जब हवाई land to sea चले तो इसका मतलब sea का जो water है वो गरम होता है compared to land तो यानि कि वहां का water उपर जो air होगी वो गरम air उपर उठेगी और जो जमीन की जो ठंडे है वो कहां से कहां जाएगी land to ocean यह statement हमारी बिलकुल right है और आपको इन में से एक ही statement right बताने थी और यह हमारी right है इसलिए answer क्या हो जाएगा फास्ट ऑप्शन ओके बिचो तो यह थी हमारी exercise चैप्टर नमर एड की wind storm and cyclone hopes भी को अच्छे से समझ में आई होगी और आगे की वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब किजिए चैनल नाइम इज लीड साइन्स ओके बिचो बाई बाई है वे नाइस टी